साथियों नमस्ते। तो आज हम prashnavli 9.2 के प्रश्न करेंगे और इससे पहले के जितने भी वीडियोज हैं वो सारे मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाओ और सारे वीडियोज जो है आराम से देखो। अब prashnavli 9.2 आपको कब समझ में आएंगी? जब आपको ये तीन फॉर्मूले याद होंगे। पहला फॉर्मूला है घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, जिसका सूत्र है दो कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई। फिर है घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका सूत्र है छः इंटू एल स्क्वायर। और तीसरा सूत्र है बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, वो है two pi R into R plus H. अब ये तीनों सूत्र कैसे बने हैं पहले हम वो समझेंगे, फिर हम प्रश्नों उत्तर पर आएंगे, है ना। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। तो देखो घनाभ क्या होता है, छह आयत से मिलकर बनी आकृति को हम क्या कहते हैं, घनाभ। जैसे मेरे पास ये माचिस का डिब्बा है, है ना, इसमें कितने आयत है, देखो एक आयत ऊपर एक नीचे, एक इधर एक इधर, एक साइड में और एक इसके ऑपोजिट साइड में। तो टोटल कितने हुए, छः, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो जब हम छः आयत को मिलाते हैं तो हमारे कौन सी आकृति बनती है, घनाभ की आकृति बनती है। तो ये तो हो गया घनाभ। अब यहाँ लिखा है घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो पृष्ठ का मतलब होता है कि इसके जो छह पृष्ठ है, ऊपर नीचे दाएं बाएं और इधर और इधर, इस छह पृष्ठ का हमें क्या चाहिए, क्षेत्रफल चाहिए। इसी को हम कहते हैं घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, है ना। और क्षेत्रफल क्या होता है, जैसे मुझे इस माचिस की डिब्बी पर कवर लगाना है तो मैं यहाँ पर भी कवर लगाऊंगा, यहाँ पर भी कवर लगाऊंगा, यहाँ भी कवर लगाऊंगा, सारे पृष्ठ पर कवर लगाऊंगा। तो इसे मैं कहूँगा मैंने क्या किया, मैंने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात किया, है ना। अब ये सूत्र आया कैसे, तो इसको हम समझते हैं। देखो अभी तक हमने ये समझ लिया कि जो घनाभ होता है उसमें एक तो हमारी क्या होती है, लंबाई होती है, तो ये हमारी क्या हो गई, लंबाई हो गई। फिर इस साइड की जो ये भुजा है इसको हम क्या कहेंगे, चौड़ाई, तो ये हमारी बी हो गई, बी मतलब चौड़ाई, है ना। और ऊंचाई ये जो ऊपर की साइड में जा रहा है ये भुजा, इसको हम क्या कहेंगे, ऊंचाई कहेंगे। और मैंने कहा कि जो घनाभ है वो कितने आयत से मिलकर बना है, छः आयत से, छः पृष्ठों से मिलकर बना है। जैसे अगर मैं नीचे वाले पृष्ठ की बात करूँ तो इसमें ये लंबाई है और ये चौड़ाई है, तो इसके आयत का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। और लंबाई को हम एल से लिखते हैं, चौड़ाई को बी से लिखते हैं, तो ये हो जाएगा एल इंटू बी। अब एक आयत नीचे है और एक आयत ऊपर है, तो टोटल कितने हो गए, लंबाई इंटू चौड़ाई यानी क्षेत्रफल, दो सूत्र हो गए, दो क्षेत्रफल हो गए। तो अब मुझे चाहिए इस पूरे का क्षेत्रफल, है ना। मैं लिख देता हूँ घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल।
यानी मुझे यहाँ पर जो छह पृष्ठ है उनका क्षेत्रफल चाहिए, तो मुझे एक एक आयत के क्षेत्रफल को क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। तो जो ये नीचे वाला आयत है इसका सूत्र क्या बनेगा, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो एक तो क्षेत्रफल हो गया लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस ऊपर वाला जो पृष्ठ है इसकी भी ये भी लंबाई होगी और ये चौड़ाई होगी, तो सूत्र क्या बना, लंबाई इंटू चौड़ाई। फिर हमें ये साइड वाले दोनों आयत इसके अंदर जोड़ने हैं। तो यहाँ पर देखो अब इसमें क्या लंबाई है, नहीं है, इसमें क्या है, चौड़ाई है और ऊंचाई है। तो इसका क्षेत्रफल का सूत्र बनेगा चौड़ाई इंटू ऊंचाई, है ना। तो यहाँ पर ये एक आयत है तो ये हो गया चौड़ाई इंटू ऊंचाई। इसके सामने एक और आयत है, है ना, तो इसको भी हमें क्षेत्रफल में जोड़ना है चौड़ाई इंटू ऊंचाई, फिर प्लस आएगा। अब कौन से आयत बच गए, तो देखो अब ये सामने वाले आयत बच गए, यानी कि यहाँ पर जैसे ये घनाभ है तो ये वाला आयत बच गया और ये वाला आयत बच गया, है ना, यानी एक तो इधर वाला और एक इसके पीछे वाला, ये वाला आयत। तो इसमें क्या क्या है, तो देखो इसमें एक लंबाई है और ये ऊपर की ओर क्या जा रही है, ऊंचाई है। तो इसका क्षेत्रफल क्या बनेगा, लंबाई इंटू ऊंचाई। तो ये हो गया लंबाई इंटू ऊंचाई, एच कर देते हैं इसको, लंबाई इंटू ऊंचाई प्लस इसके सामने एक और आयत है तो इसको भी क्षेत्रफल हो गया लंबाई इंटू ऊंचाई। तो ये इसका पूरा क्षेत्रफल आ गया। अब देखो यहाँ पर लंबाई इंटू चौड़ाई और लंबाई इंटू चौड़ाई, यहाँ एक और एक, ये कितने क्षेत्रफल हो गए, दो। तो इनको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, दो लंबाई इंटू चौड़ाई, है ना, plus B into H, B into H कितने हैं, दो, तो इसको मैं दो बी इंटू एच भी लिख सकता हूँ, प्लस लंबाई इंटू ऊंचाई, लंबाई इंटू ऊंचाई कितनी है, दो है, तो एक और एक जुड़कर कितना हो गया, दो लंबाई इंटू ऊंचाई। अब देखो सभी के अंदर दो आ रहा है, है ना, तो दो को हम बाहर ले लेंगे, तो दो बाहर आएगा तो बाकी सब कहाँ बचेंगे, कोष्टक के अंदर। तो ये दो इसमें से बाहर आ गया तो अंदर बचा लंबाई इंटू चौड़ाई, फिर प्लस का निशान, ये दो बाहर आ गया तो अंदर बचा चौड़ाई इंटू ऊंचाई, प्लस ये दो बाहर आ गया तो ये बचा लंबाई इंटू ऊंचाई। तो इस प्रकार से ये हमारे घनाभ के पृष्ठीय क्षेत्रफल का क्या बन गया, सूत्र बन गया, है ना। तो अब आपको ये सूत्र याद रखना है और याद रखने की ट्रिक भी मैं बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखो आपको दो रखना है, फिर इंटू कोष्टक बनाना है, फिर देखो सबसे पहले एल बी और एच ऐसे तीन ऊपर नीचे लिख दो, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। पहले क्या आएगा, लंबाई इंटू चौड़ाई, तो यहाँ आ गया एल इंटू बी, है ना। अब देखो यहाँ पर मैंने इंटू नहीं लगाया, मतलब इन दोनों के बीच इंटू का निशान है, ये भी आपको ध्यान रखना। फिर आएगा चौड़ाई इंटू ऊंचाई, तो ये हो गया बी एच प्लस, फिर आएगा ऊंचाई और लंबाई, तो ये हो जाएगा एच एल। तो ये हमारे सूत्र को याद रखने का शॉर्ट तरीका हो गया, ठीक है। तो अब आते हैं हम प्रश्न के ऊपर, लेकिन इसमें देखो ये तो हमारा घनाभ हो गया, लेकिन ये क्या है? घन। तो इसका मतलब हमें घन को भी समझना पड़ेगा, यानी इसका सूत्र जो है छः एल स्क्वायर, ये कैसे आया इसको भी हमें समझना पड़ेगा। तो देखो, जो हमारी क्लास में चौक का डब्बा होता है वो कौन सी आकृति का होता है? वो घन आकृति का होता है, है ना। अब हमें घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, तो घन का उदाहरण क्या है? आपके स्कूल में चौक का जो डब्बा होता है उसको हम घन आकृति कहते हैं। और इस घन आकृति का अगर मुझे पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, इसका मतलब है इसके जो छः पृष्ठ है, है ना, इन छः पृष्ठ पर मुझे कोई वर्क करना है, कोई काम करना है, तो इसको मैं कहूँगा घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब इसका सूत्र निकालना है, तो सूत्र कैसे निकालेंगे? तो देखो यहाँ पर वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है? भुजा इंटू भुजा। भुजा को हम किससे लिखते हैं? एल से। तो भुजा इंटू भुजा हो गया एल इंटू एल। तो जब किसी संख्या को उसी संख्या से हम गुणा कराते हैं तो इसको मैं एल की घात दो, यानी कि भुजा का वर्ग पढ़ते हैं, एल स्क्वायर पढ़ते हैं, है ना। तो भुजा इंटू भुजा का गुणा कराएंगे तो ये हो जाएगा भुजा स्क्वायर, है ना, यानी एल का स्क्वायर। अब ये तो कितने वर्ग का क्षेत्रफल हुआ? एक वर्ग का क्षेत्रफल हुआ, है ना। यानी इसकी सभी भुजाएं क्या है? एल है, लंबाई भी एल है, चौड़ाई भी एल है और ऊंचाई भी एल है, सारी भुजाएं इसकी एल है। और कितने वर्ग है इसके अंदर? तो ये छः वर्गों से बना है। तो हम क्या करेंगे, इसके घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसको निकालने के लिए यहाँ पर कितने वर्ग है? छः वर्ग है। तो छः वर्ग के हम क्षेत्रफल के सूत्र को जोड़ देंगे। तो ये है एक वर्ग का क्षेत्रफल, ये दो वर्ग का क्षेत्रफल, तीन वर्ग का क्षेत्रफल, इसी प्रकार चार, पाँच और छः, इन सबको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा छः इंटू एल स्क्वायर। ठीक है, तो ये किसका सूत्र है? ये घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र है। ठीक है, तो ये तो आसान था, आपको समझ में आ गया। तीसरा वाला भी सूत्र हम समझ ही लेते हैं। तीसरा वाला क्या है? बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब बेलन क्या होता है? तो इस प्रकार की आकृति जो होती है इसको हम क्या कहते हैं? बेलन कहते हैं, है ना। जैसे प्लास्टिक के जो पाइप होते हैं वो बेलन आकृति मानी जाती है। अब बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका क्या मतलब हुआ? तो जैसे बेलन में ये जो पृष्ठ होता है, है ना, ये इसको हम वक्र पृष्ठ बोलते हैं। तो ये जो पूरा पृष्ठ है इस पर कोई हम काम कर रहे हैं, जैसे इस पर मान लो मैं कोई कलर कर रहा हूँ, ठीक है। फिर इसकी ये जो नीचे वाला पृष्ठ है वृत्ताकार, इस पर मैं कलर कर रहा हूँ, और ऊपर वाला जो भाग है मान लो ये ढका हुआ है और इस पर ऊपर भी मैं कलर कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी बेलन का ये गोल घेरा जो है इस पर हमें कलर करना है, साइड में इस दीवार पर कलर करना है और इस दीवार पर भी कलर करना है। तो इस सभी भाग को हम कहते हैं बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। और इसका सूत्र है two pi R into R plus H. अब ये सूत्र कैसे आया तो वो भी हम समझ लेते हैं।
तो देखो यहाँ पर ये हमारा क्या हो गया, बेलन हो गया। बेलन का जो नीचे वाला हिस्सा है वो क्या है, वृत्ताकार है। तो इसका मतलब हमें वृत्त के फॉर्मूले याद होने चाहिए। तो देखो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है क्लास सात में हमने पढ़ा था पाई आर स्क्वायर होता है, और वृत्त की परिधि जो होती है वो होती है टू पाई आर. यहाँ पर जो आर है वो हमारी त्रिज्या है, है ना, यानी ये हमारी आर यानी कि क्या हो गई, त्रिज्या हो गई। और ऊंचाई क्या है, यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है इसको हम ऊंचाई कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर. अब मुझे इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, यानी कि मुझे वृत्त का पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए। अब वो कैसे निकलेगा, तो देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले ये नीचे वाला वृत्त लेना है, ठीक है। तो ये नीचे वाली में एक रिंग लेता हूँ, जैसे मान लो एक रिंग है मेरे पास, तो इसका मतलब है वो रिंग क्या हो गई, वो हमारी परिधि हो गई। तो ये हो गया टू पाई आर, है ना। फिर उसके बाद में हमने क्या करा, इस परिधि को ऊंचाई बढ़ा दी, है ना, यानी ऊंचाई से गुणा कर दिया। तो जैसे ही इसको ऊंचाई से गुणा कर दिया तो मेरे पास एक खोखला बेलन आ गया। इसको समझना, जैसे मान लो यहाँ पर ये जो कागज़ है, अगर मैं इसको गोल घुमाता हूँ, ठीक है, तो ये नीचे क्या हो गई, नीचे वाला भाग जो है इसकी परिधि हो गई, है ना। ये परिधि मैंने लिख दी, फिर इसकी मैंने हाइट बढ़ा दी, तो ये इतनी हाइट बढ़ा दी तो ये इतना जो है वो खोखला बेलन बन गया। यानी मेरे पास ये वाला हिस्सा तो आ चुका है, बेलन का ये वाला हिस्सा तो आ चुका है, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या बनाया, टू पाई आर एच, है ना। अब मुझे ये ऊपर और नीचे ये दोनों वृत्त के क्षेत्रफल भी चाहिए। तो वृत्त का क्षेत्रफल हम जानते हैं, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. और कितने वृत्त है, एक और दो, तो हम क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर यानी एक नीचे वाले का क्षेत्रफल मिल गया हमें, ऊपर वाले का क्षेत्रफल चाहिए तो ये इसका सूत्र भी होता है पाई आर स्क्वायर. अब इनको हम जोड़ेंगे, तो जोड़ना कैसे, देखो इसके पास, देखो पहले हम जोड़ देते हैं पाई आर स्क्वायर और पाई आर स्क्वायर, एक और एक कितना हो गया, दो पाई आर स्क्वायर हो गया, यानी ये हो गया two pi R H plus ये दोनों जुड़कर हो गए टू पाई आर स्क्वायर. अब देखो टू पाई आर इसके पास भी है और टू पाई आर इसके पास भी है। यहाँ आर स्क्वायर का मतलब है आर इंटू आर, है ना, यानी आर दोनों के पास है। तो टू पाई आर इन दोनों में से बाहर आ गया, अंदर यहाँ क्या बचा, एच प्लस यहाँ आर स्क्वायर था यानी आर इंटू आर था, तो एक आर तो बाहर आ गया, एक आर अंदर बचेगा, तो ये इसका क्या हो गया, पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हो गया। अब इसको याद रखने के लिए आप ऐसे भी इसको याद रख सकते हो, टू पाई आर, फिर वापस आर से स्टार्ट करो तो आर को आगे ले लो और एच को पीछे ले लो, आर प्लस एच, तो ये बन जाएगा आपका बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो कुल मिला के आपको ये सूत्र कैसे बने हैं ये याद नहीं रखना है, लेकिन ये फॉर्मूले आपको क्या करने हैं, याद रखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा पहला प्रश्न है वो हम देखते हैं क्या है। दो घनाभाकार डिब्बे हैं जैसा कि संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। किस डब्बे को बनाने के लिए कम सामग्री आवश्यक आवश्यकता है, यानी कि मुझे ये दोनों डब्बे बनाने हैं, तो ये जो आकृति है वो हमारी क्या है, घनाभ है, है ना। तो इसके लिए मुझे छः आयत चाहिए। और ये जो आकृति है वो हमारी क्या है, घन है, क्या है, घन है। तो इसके लिए मुझे छः वर्ग चाहिए, है ना। और वर्ग चाहिए और आयत चाहिए, इसका मतलब क्या कि इनके हमें क्षेत्रफल के सूत्र यहाँ पर लगाने हैं। तो यहाँ पर देखो हम पहली आकृति जो है इसका क्षेत्रफल का सूत्र निकालेंगे, इसका उत्तर निकालेंगे। इसके लिए यहाँ पर ये क्या है, घनाभ है, तो इसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई ये विमाएँ यहाँ पर दे रखी है। लंबाई इसकी साठ सेंटीमीटर है, चौड़ाई चालीस सेंटीमीटर है और ऊंचाई पचास सेंटीमीटर है। तो इनकी विमाओं को हम लिख देते हैं। तो यहाँ लिखेंगे प्रथम आकृति, प्रथम आकृति की विमाएँ। तो यहाँ पर विमाएँ का मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो यहाँ पर देखो लंबाई कितनी दे रखी है, तो लंबाई हमें यहाँ दे रखी है साठ सेंटीमीटर, है ना। फिर चौड़ाई, बी का मतलब चौड़ाई, चौड़ाई कितनी दे रखी है चालीस सेंटीमीटर। और एच मतलब ऊंचाई, ऊंचाई हमें कितनी दे रखी है पचास सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लगाना है। तो यहाँ लिखेंगे घनाभ का, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और इसका सूत्र क्या होता है, दो कोष्टक एल इंटू बी यानी L B plus B into H यानी B H plus H into L यानी एच एल। ये इसका फॉर्मूला हो गया। फिर दो की जगह दो इंटू एल, एल मतलब लंबाई, लंबाई कितनी है साठ, इसका गुणा चौड़ाई से करना इंटू चालीस प्लस, यहाँ प्लस का निशान है, फिर चालीस इंटू पचास यानी चौड़ाई इंटू ऊंचाई, तो चालीस का अब हमें ऊंचाई से गुणा यानी पचास से गुणा करना है। फिर यहाँ प्लस का निशान एच इंटू एल यानी पचास का साठ से गुणा, तो पचास इंटू साठ। अब पहले हम गुणा करेंगे फिर इनको जोड़ेंगे। तो दो इंटू साठ का चालीस से गुणा कैसे करना, छः का चार से गुणा करो तो छः चौक चौबीस, फिर इसके पास भी जीरो, इसके पास भी जीरो, तो यहाँ दो जीरो लगा दो, प्लस आप गुणा करना यही उत्तर आएगा। इसका गुणा करना है तो चार और पाँच का गुणा चारों पंजे बीस, फिर देखो दो जीरो है तो दो जीरो आ जाएंगे, प्लस पाँच और छः का गुणा छः पंजे तीस, फिर दो जीरो यहाँ आ जाएंगे। अब इन सबको जोड़ेंगे तो ये हो गया दो कोष्टक। यहाँ पर जोड़ना कैसे है तो देखो यहाँ दो जीरो आ रहा है सबके पीछे तो दो जीरो लगा दिया, फिर ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये चार हो गया, तो यहाँ चार आएगा, तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, तो ये कितना आया सात हज़ार चार सौ। अब देखो यहाँ कोई निशान नहीं है, इसका मतलब यहाँ इंटू का निशान है, ये भी ध्यान रखना। तो ये हो गया दो इंटू सात हज़ार चार सौ। अब यहाँ गुणा करेंगे, आप इसके नीचे लिखना उत्तर, मैं यहाँ सामने लिख देता हूँ, मेरे पास यहाँ जगह नहीं है ना। तो ये हो गया जीरो, फिर जीरो, फिर दो और चार का गुणा दो चौके आठ, फिर दो सत्ते चौदह। तो इस आकृति का जो क्षेत्रफल आया है, है ना, इस घनाभ का जो क्षेत्रफल आया है वो आया चौदह हज़ार आठ सौ वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर, क्योंकि क्षेत्रफल हमेशा वर्ग सेंटीमीटर में आता है। या तो इसको हिंदी में वर्ग सेंटीमीटर लिखो या इंग्लिश में लिखता है लिखना है तो सेंटीमीटर के ऊपर घात दो लगा दो, सेंटीमीटर स्क्वायर, इसको भी हम वर्ग सेंटीमीटर ही पढ़ते हैं। तो चाहे इस जो उत्तर आया इसके पीछे ये लिखो या फिर ये लिखो, दोनों एक ही है ना। अब हम बी आकृति का जो है इसका क्षेत्रफल भी निकालेंगे। तो देखो जो दूसरी आकृति है वो क्या है, घन आकृति है। तो यहाँ लिख देते हैं दूसरी आकृति की विमाएं, दूसरी आकृति की विमा। अब क्योंकि इसमें ये घन है तो घन में केवल भुजा होती है, यानी एल होता है, और एल हमें कितना दे रखा है, सब भुजाएं देखो समान है, पचास सेंटीमीटर, तो एल हो गया हमारा पचास। अब हमें क्या निकालना है, हमें इस घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो यहाँ लिख देते हैं घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और हमने सूत्र क्या पढ़ा, हमने सूत्र पढ़ा एल स्क्वायर, और कितने एल, छः एल स्क्वायर, है ना। चलो अब छः की जगह छः आएगा, इन दोनों के बीच कोई निशान मतलब इंटू का निशान है, फिर एल स्क्वायर यानी एल की जगह मैं कोष्टक बना लेता हूँ और ऊपर कितना है, घात दो है, और एल हमारा यहाँ पर कितना दे रखा है, पचास, है ना, तो एल की जगह आ जाएगा पचास। अब पहले हम वर्ग करेंगे फिर गुणा करेंगे, तो छः की जगह छः, पचास का वर्ग, इसका मतलब होता है पचास का पचास से गुणा, तो ये हो जाएगा पचास इंटू पचास। फिर देखो पहले इन दोनों का गुणा करते हैं फिर छः का गुणा कर लेंगे, तो पाँच का पाँच से गुणा हो गया पच्चीस, और फिर ये आ जाएंगे दो जीरो, ठीक है। अब गुणा करो तो पहले आएंगे दो जीरो, फिर पाँच, छः और पाँच का गुणा छः पंजे तीस, हासिल लगा तीन, छः दूनी बारह, बारह और तीन कितना हो गया पंद्रह, और ये उत्तर आएगा वर्ग सेंटीमीटर, है ना, वर्ग सेंटीमीटर। तो देखो इसका जो क्षेत्रफल आया वो आया पंद्रह हज़ार वर्ग सेंटीमीटर, और इसका जो क्षेत्रफल हमने निकाला वो आया चौदह हज़ार आठ सौ वर्ग सेंटीमीटर। और हमें प्रश्न कह रहा है किस आकृति को बनाने के लिए हमें कम सामग्री की आवश्यकता होगी, तो जो ये प्रथम आकृति है उसका उत्तर कम आ रहा है, है ना, तो हम कहेंगे इसको बनाने के लिए कम सामग्री की आवश्यकता होगी। तो हम यहाँ नीचे लिखेंगे प्रथम घनाभाकार आकृति को बनाने के लिए कम सामग्री की आवश्यकता होगी।
ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो पहले आप इसका ऊपर वाले का स्क्रीनशॉट ले लो, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो। प्रश्न दो है, 80 सेंटीमीटर इंटू अड़तालीस सेंटीमीटर इंटू चौबीस सेंटीमीटर माप वाले एक सूटकेस को तिरपाल के कपड़े से ढकना है। ऐसे 100 सूटकेसों को ढकने के लिए छिन्नू सेंटीमीटर चौड़ाई वाले कितने मीटर तिरपाल के कपड़े की आवश्यकता होगी? यानी कि हमें एक सूटकेस दे रखा है और हम जानते हैं कि सूटकेस कैसी आकृति का होता है, घनाभ आकृति का होता है। और इस सूटकेस में देखो ये हमारे पास लंबाई दे रखी है, चौड़ाई दे रखी है और ऊंचाई दे रखी है। जब भी यहाँ इंटू इंटू करके संख्या दे रखी है, इसका मतलब ये लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये ऊंचाई है। तो ये विमाएँ हमें दे रखी है। और सूटकेस क्या है, घनाभ आकृति है। तो हमें घनाभ के क्षेत्रफल से एक सूटकेस इसका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो ज्ञात करना है, ठीक है। फिर ऐसे ऐसे कितने सूटकेस है, सौ सूटकेस है। तो एक का जो क्षेत्रफल होगा वही सौ सूटकेसों का होगा। तो हम एक को सौ से गुणा करेंगे तो सौ सूटकेसों का पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा, है ना। फिर उसके बाद क्या करा कि यहाँ छियानवे चौड़ाई वाले ये जो तिरपाल है उस कपड़े को हमें दे रखा है, यानी कि ये हम जो सूटकेस पर कपड़ा लगा रहे हैं वो क्या है, एक तिरपाल है जिसकी चौड़ाई हमें दे रखी है और हमें क्या करना है, उसकी लंबाई ज्ञात करनी है, है ना। यानी कि छियानवे चौड़ाई वाले कितने मीटर तिरपाल के कपड़े की आवश्यकता होनी, यानी यानी कि वो जो कपड़ा है वो कितना मीटर लंबा होगा वो हमें ज्ञात करना है, क्योंकि हम जानते हैं जो कपड़ा होता है वो आयत आकार का होता है। तो चौड़ाई तो हमें दे रखी है, यानी कि ये हो गई छियानवे सेंटीमीटर चौड़ाई, और इसकी जो लंबाई है वो हमें क्या करनी है, ज्ञात करनी है। अब कैसे करना है समझना इसको ध्यान से। सबसे पहले हम एक सूटकेस का जो है क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखो लंबाई हमें दे रखी है, यहाँ पर लंबाई कितनी है 80 सेंटीमीटर, फिर चौड़ाई कितनी है तो बी हमें दिया है 48 सेंटीमीटर और ऊंचाई हमें दिया है 24 सेंटीमीटर। हमें सूटकेस का सूटकेस का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, क्योंकि सूटकेस पर हम क्या करेंगे, कपड़ा लगाएंगे, है ना, सभी पृष्ठों पर कपड़ा लगाएंगे। इसका मतलब सूटकेस का हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सूत्र है दो इंटू लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई। अब ये जो मान है वो हम सूत्र में रखेंगे, तो दो कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई यानी अस्सी इंटू अड़तालीस प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई, ये चौड़ाई है और ये ऊंचाई है, यानी अड़तालीस इंटू चौबीस प्लस चौड़ाई इंटू लंबाई यानी चौबीस और अस्सी का गुणा, तो ये हो गया चौबीस इंटू अस्सी। अब पहले हम गुणा करेंगे फिर इनको जोड़ेंगे। तो देखो पहले अड़तालीस और अस्सी का गुणा करते हैं, तो ये हो गया जीरो, आठों आठ चौंसठ, हासिल लगा छः, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और छः कितना हो गया अड़तीस, तो ये हो गया तीन हज़ार आठ सौ चालीस। इनका गुणा करने पर आया तीन हज़ार आठ सौ चालीस प्लस, अब इनका गुणा करेंगे अड़तालीस और चौबीस का गुणा, तो आठ चौक बत्तीस हासिल के तीन, चार चौक सोलह, सोलह और तीन उन्नीस गुणा दो अट्ठे सोलह, हासिल लगा एक, दो चौक आठ और एक नौ, ये हो गया दो, नौ और छः पंद्रह, हासिल लगा एक, नौ दस और एक ग्यारह, ये हो गया एक हज़ार एक सौ बावन प्लस चौबीस और अस्सी का गुणा करेंगे तो पीछे जीरो आएगा, आठ का चार से गुणा आठ चौक बत्तीस, हासिल लगे तीन, फिर आठ दूनी सोलह, सोलह और तीन हो जाएगा उन्नीस, है ना, तो ये हो गया एक हज़ार नौ सौ बीस। तो चलो अब जोड़ते हैं इनको। तो देखो जोड़ने के बाद कोष्टक हट जाएगा और कोष्टक हटेगा तो यहाँ पर इंटू आएगा। अब हम जोड़ेंगे तो देखो जीरो और दो दो, दो में जीरो जोड़ेंगे तो आएगा दो, फिर दो और पाँच सात, सात और चार हो जाएगा ग्यारह, हासिल लगेगा एक, नौ और एक दस, दस और एक ग्यारह, ग्यारह और आठ हो जाएगा उन्नीस, हासिल लगेगा एक, एक और एक दो, दो और एक तीन, तीन और तीन छः, तो जोड़ने पर आया छः हज़ार नौ सौ बारह। अब इसको हमें दो से गुणा करना है, तो चलो गुणा करते हैं। दो दूनी हो गया चार, दो एकम दो, दो नम अट्ठारह, अट्ठारह हासिल का एक, दो छंग बारह और एक तेरह, तो तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस। और ये क्या है सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल हमेशा किसमें आएगा, वर्ग सेंटीमीटर में आएगा, ठीक है। तो ये एक सूटकेस का क्या आया, क्षेत्रफल आया, पृष्ठीय क्षेत्रफल। और ऐसे ऐसे कितने सूटकेस है, सौ सूटकेस है, तो यहाँ लिखेंगे सौ सूटकेसों का, सौ सूटकेसों का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो हम इसको सौ से गुणा करा देंगे, यानी कि सौ गुणा तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस। तो यहाँ पर एक का इससे गुणा होगा तो आएगा तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस, और इसके पीछे कितने जीरो आ जाएंगे, दो जीरो, और वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। ये सौ सूटकेसों का क्षेत्रफल आ गया। हमें चाहिए तिरपाल की लंबाई। अब वो कैसे ज्ञात करेंगे, इसको ध्यान से समझना। देखो हम क्या कर रहे हैं, हम जो है तिरपाल का जो कपड़ा है उसी से सूटकेस के का पृष्ठीय क्षेत्रफल हम ज्ञात कर रहे हैं, यानी कि सौ सूटकेस का जो हम कवर लगा रहे हैं वो तिरपाल से लगा रहे हैं। तो हम सौ सीट शॉर्ट की जो सौ सूटकेस है उसका जो क्षेत्रफल होगा वो इस तिरपाल के क्षेत्रफल के बराबर होगा, तभी सौ को हम क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। बात समझ में आई? यानी कि जो तिरपाल का क्षेत्रफल है, तिरपाल का क्षेत्रफल है, ठीक है, वो किसके बराबर है, वो सौ सूटकेस सूटकेस के पृष्ठीय क्षेत्रफल के क्या है, बराबर है। यहाँ पृष्ठ का मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल है ना, ये दोनों बराबर होंगे तभी तो हम सभी सूटकेस पर कपड़ा लगा पाएंगे, है ना। अब तिरपाल क्या है, तो तिरपाल हमारा आयत आकार का है। तिरपाल कैसी आकृति का है, आयत आकृति का है। तो तिरपाल का क्षेत्रफल का सूत्र क्या हुआ, लंबाई इंटू चौड़ाई, है ना। और 100 सूटकेस का पृष्ठीय क्षेत्रफल हम निकाल चुके हैं, कितना है, तो तेरह आठ सौ चौबीस और उसके बाद डबल जीरो, है ना, ये इसका क्षेत्रफल हो गया। अब लंबाई हमें ज्ञात करनी है और इस तिरपाल की चौड़ाई हमें दे रखी है 96, तो बी की जगह आ गया 96 और आगे है तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस और डबल जीरो। अब ये गुणे में है, हमें लंबाई चाहिए तो लंबाई यहीं रहेगा, ये गुणे में है तो उधर किस में जाएगा, भाग में जाएगा। तो लंबाई बराबर तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस फिर दो जीरो बट्टा नाइन्टी सिक्स। अब इसमें हम क्या करेंगे, छिन्नू का भाग देंगे, तो चलो भाग देते हैं। तो यहाँ पर संख्या हमारे पास है तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस, ठीक है, फिर डबल जीरो और इसमें हमें भाग देना है नाइन्टी सिक्स का। तो यहाँ पर देखो नाइन्टी सिक्स का एक बार भाग जाएगा, यहाँ नाइन्टी सिक्स आएगा, आठ में से छः गया दो और तेरह में से नौ गए तो पीछे कितना बच गया चार, फिर अगली संख्या उतारेंगे दो। अब नाइन्टी सिक्स का हम पहाड़ा बोलेंगे, तो जब इसको मैं चार से गुणा करता हूँ तो देखो कितना आता है, छः चौक चौबीस, हासिल लगा दो, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और दो अड़तीस। और अगर मैं पाँच बार गुणा करता हूँ तो कितना आता है, तो देखो छः पंजे तीस, हासिल लगा तीन, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस और तीन अड़तालीस। तो ये तो ज़्यादा हो जाएगा, यानी हमें चार बार भाग देना है, कितना आएगा तीन सौ चौरासी। फिर अगली संख्या उतारेंगे, पहले घटाएंगे, तो देखो बारह में से चार गए आठ, ग्यारह में से आठ गए तो पीछे बचे चार और तीन में से तीन गया जीरो, अगली संख्या कितनी है चार, वो नीचे उतारेंगे। एक मिनट वो यहाँ पर घटाने में मिस्टेक हुआ है, देखो इसने उधार दिया, बारह में से चार गए तो बचा आठ, है ना, फिर ये ग्यारह बन गया, इसने इसको उधार दिया, ग्यारह में से आठ गए तो कितने बचे, तीन बचे, है ना। तो ये बना तीन सौ चौरासी, जो कितनी बार पहाड़ा बोलने पर आता है चार बार, तो एक बार चार और आएगा, ये आएगा नीचे तीन सौ चौरासी, तीन सौ चौरासी में से तीन सौ चौरासी गया जीरो, फिर यहाँ डबल जीरो है तो ये डबल जीरो यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि भाग देने पर हमें कितना मिल गया, जो लंबाई है वो मिल गई हमें एक हज़ार चौदह हज़ार चार सौ और सेंटीमीटर, क्योंकि ये वर्ग सेंटीमीटर में था तो लंबाई हमारी किस में आएगी, सेंटीमीटर में। और अब अगर अगर हमें मीटर में चाहिए तो लंबाई को मीटर में बदलने के लिए हम किसका भाग दे देंगे, सौ का भाग दे देंगे। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, जैसे ही सौ का भाग देंगे तो ये किस में बदल जाएगा, मीटर में। यानी कि जो तिरपाल है, तिरपाल की जो लंबाई है वो कितनी आएगी, एक सौ चवालीस मीटर। ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है और फिर अब इसका स्क्रीनशॉट लेना है।
प्रश्न तीन है, एक ऐसे घन की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 600 वर्ग सेंटीमीटर है। यानी अब की बार हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया हुआ है और हमें घन की भुजा ज्ञात करनी है। तो सीधा सा है, पहले हम घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लिख देते हैं। तो हम जानते हैं घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है, पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसका सूत्र होता है छः एल स्क्वायर, और ये चीज़ हमें दी हुई है, यानी घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें कितना दिया है, 600 दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर एक काम कर लेते हैं अपन, इसकी जगह इसको मैं वापस कर देता हूँ। ठीक है, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल ये हमें दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 600। तो ये 600 वर्ग सेंटीमीटर में यहाँ लिख देता हूँ, यानी घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें दिया है वो हमने यहाँ लिख दिया, और हमें भुजा ज्ञात करनी है। तो इस पृष्ठीय क्षेत्रफल के नीचे जो है इसका सूत्र लिख देंगे। सूत्र क्या है, छः एल स्क्वायर बराबर ये क्षेत्रफल हो गया, और कितना है ये 600 है, है ना। अब हमें क्या करना है, यहाँ से एल यानी कि भुजा ज्ञात करनी है। तो ये छः गुणे में है, उधर किस में जाएगा, भाग में। तो एल स्क्वायर बराबर 600 अपनी जगह पर, ये गुणे में है तो भाग में यानी कि बट्टे के नीचे जाएगा। अब यहाँ छः एकम छः यानी ये एक बार कटेगा और इसके पीछे दो जीरो आएगी तो ये कितना हो गया, 100 हो गया, है ना। यानी 600 में 6 का भाग देंगे तो एल स्क्वायर हमें कितना मिल गया, 100 मिल गया। अब ये क्या है, ऊपर ऊपर वर्ग है, तो जब वर्ग को बराबर के इधर भेजते हैं तो वो वर्ग मूल बन जाता है। तो हम इस वर्ग को उधर भेजेंगे तो ये होता है वर्गमूल का निशान, है ना। इसके अंदर कितना आ जाएगा, 100, यानी हमें 100 का वर्गमूल निकालना है। और वर्गमूल हम कैसे निकालते हैं, अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो 100 के हम क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। ये सम संख्या है तो 2 का भाग जाएगा, 100 में 2 का भाग कितनी बार जाएगा, 50 बार। फिर ये सम संख्या है, 2 का भाग देंगे, 25 बार भाग जाएगा। अब 25 में ना तो 2 का भाग जाता है ना 3 का जाता है, किसका जाएगा, 5 का। 5 का 25 में भाग देंगे, 5 बार भाग गया, फिर 5 एकम 5। अब हमें 100 का वर्गमूल चाहिए, है ना, क्या चाहिए, 100 का वर्गमूल। तो हमने जो अभाज्य गुणनखंड की है 100 के, वो क्या है, दो इंटू दो फिर पाँच इंटू पाँच, है ना। तो 2 का जोड़ा बना 2 बार आ जाएगा, 5 का जोड़ा बना 5 बार आ जाएगा, 2 और 5 का गुणा 10, यानी कि 100 का वर्गमूल लंबाई यानी कि भुजा कितनी निकल के आई, 10 सेंटीमीटर निकल के आई। उत्तर सेंटीमीटर में आएगा क्योंकि यहाँ हमें वर्ग सेंटीमीटर दे रखा है। ठीक है, प्रश्न 4 है, रुखसार ने एक इंटू दो इंटू एक पॉइंट पाँच मीटर माप वाली एक पेटी को बाहर से पेंट किया। पेंट किया मतलब उसका क्षेत्रफल ज्ञात किया।
यदि उसने पेटी के तल, तल यानी नीचे वाला भाग के अतिरिक्त उसे सभी जगह से पेंट किया हो तो ज्ञात कीजिए कि उसने कितने पृष्ठीय क्षेत्रफल को पेंट किया। यानी ये जो पेटी है इसको यहाँ से पेंट किया, यहाँ से भी पेंट किया, आगे से पेंट किया, इधर से पेंट किया और पीछे वाले भाग से भी पेंट किया। ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना वो उसने पेंट नहीं किया है ना। तो जो नीचे वाला हिस्सा होता है, जैसे ये माचिस है, तो इसके नीचे वाला जो हिस्सा वो क्या है, वो एक आयत है, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो हम क्या करेंगे, लंबाई इंटू चौड़ाई इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में से निकाल देंगे तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो हमें मिल जाएगा। यानी कि पेटी, पेटी का हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो वो कैसे निकलेगा कि भाई पहले तो आप सूत्र लगा दो इसका, दो कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई। फिर इसमें से हमें निकालना है ये नीचे वाला पृष्ठ। तो नीचे वाला पृष्ठ हमारा क्या है, आयत, और आयत में नीचे हमारा क्या है, तो नीचे देखो एक तो लंबाई है और नीचे चौड़ाई है, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई इंटू चौड़ाई। यानी हमें पांच भागों में ही कलर करना है, नीचे कलर नहीं करना है, पेंट नहीं करना है। तो नीचे जो आयत है उसके क्षेत्रफल को इसमें से हम घटा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लंबाई इंटू चौड़ाई, तो लंबाई एक है चौड़ाई दो है, तो ये हो गया एक इंटू दो, फिर प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई दो इंटू एक पॉइंट पाँच प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई, तो ऊंचाई है एक पॉइंट पाँच इंटू लंबाई है एक, फिर उसमें से लंबाई इंटू चौड़ाई निकालेंगे, यानी एक इंटू दो निकालेंगे। तो ये हो गया दो इंटू एक का दो से गुणा दो प्लस एक पॉइंट पाँच का दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा तीन पॉइंट जीरो, यानी कि तीन प्लस एक पॉइंट पाँच का एक से गुणा करेंगे तो आएगा एक पॉइंट पाँच माइनस दो का एक से गुणा कितना हो गया दो, तो ये हो गया दो इंटू इन सबको जोड़ेंगे, देखो तीन और दो पाँच, पाँच और एक छः, छः और छः पॉइंट पाँच हो जाएगा। फिर माइनस क्या करना है दो, हमने क्या करा इनको जोड़ा तो यहाँ से ये कोष्टक हट गया, यहाँ गुणे का निशान आ गया, फिर आगे माइनस दो है। अब इन दोनों का गुणा करेंगे, है ना, तो गुणा करते देखो पाँच दूनी दस, हासिल लगाए छः दूनी बारह और एक तेरह, यानी ये हो गया तेरह पॉइंट जीरो, मतलब तेरह माइनस दो। अब तेरह में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा भाई ग्यारह। तो ये ग्यारह वर्ग मीटर जो है, ग्यारह वर्ग मीटर जो है इसका क्या आ जाएगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा। प्रश्न पाँच है, डैनियल एक ऐसे घनाभाकार कमरे की दीवारों और छत का पेंट कर रहा है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः पंद्रह, दस और सात मीटर है। पेंट की प्रत्येक कैन की सहायता से सौ वर्ग मीटर क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है, तो उस कमरे के लिए उसे पेंट की कितनी कैनों की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहले देखो ये जो डैनियल है वो एक घनाभाकार आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कर रहा है और उसमें क्या-क्या शामिल है, तो कमरे की दीवारें और छत, यानी कि उसमें फर्श शामिल नहीं है। बात वही हो गई जैसे ये माचिस है, मान लो ये कमरे की दीवारें हैं, तो उसको क्या करना है, कमरे की चारों दीवारें एक दो तीन और चार, ठीक है, इसको पेंट करना है और ऊपर वाली छत को भी पेंट करना है, नीचे वाले हिस्से को पेंट नहीं करना है। और नीचे क्या है, नीचे लंबाई और चौड़ाई है, यानी इसके क्षेत्रफल को हम घटा देंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, कमरे का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे कमरे का, कमरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और सूत्र क्या है, दो कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई। फिर इसमें से हम जो नीचे वाला फर्श है उसका क्षेत्रफल निकालना है, और क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई इंटू चौड़ाई, है ना। तो ये अभिष्ट क्षेत्रफल आ जाएगा। तो ये हो गया दो कोष्टक। अब देखो ये लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है, तो लंबाई इंटू चौड़ाई यानी पंद्रह इंटू दस प्लस दस इंटू सात प्लस सात इंटू पंद्रह माइनस लंबाई इंटू चौड़ाई यानी पंद्रह इंटू दस। अब गुणा करेंगे तो दो कोष्टक, पंद्रह का दस से गुणा एक सौ पचास, दस का सात से गुणा सत्तर प्लस पंद्रह का सात से गुणा तो पंद्रह सात एक सौ पाँच, ये हो गया एक सौ पाँच माइनस एक सौ पचास और पंद्रह और दस का गुणा एक सौ पचास। अब हमें जोड़ना है, जोड़ेंगे तो यहाँ से कोष्टक हट जाएगा और यहाँ गुणे का निशान आएगा। तो पाँच जीरो जीरो कितना हो गया, पाँच, जीरो में सात जोड़ा तो सात, सात और पाँच बारह, हासिल लगा एक, एक और एक दो, है ना, फिर दो और एक तीन, तो ये हो गया तीन सौ पच्चीस माइनस इसमें से कितना निकालना है, डेढ़ सौ। तो पहले गुणा कराएंगे फिर घटाएंगे। तो देखो पाँच दूनी दस, हासिल लगा एक, दो दूनी चार और एक पाँच, और दो त्रिया छः, माइनस एक सौ पचास, घटाओ जीरो, फिर पाँच में से पाँच गया जीरो, छः में से एक गया पाँच, तो ये आया पाँच सौ वर्ग मीटर। किसका क्षेत्रफल, कमरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी इतने भाग पर उसने पेंट किया। अब देखो प्रश्न आगे कह रहा है कि पेंट की प्रत्येक कैन की सहायता से सौ वर्ग मीटर क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है, यानी कि अगर एक कैन आपके पास है तो आप सौ वर्ग मीटर हिस्से को पेंट कर सकते हो। तो कितने कैनों की हमें जो है आवश्यकता है वो हमें ज्ञात करना है। तो सिंपल है, इस पाँच सौ में हम सौ का भाग दे देंगे तो उतने कैन हमारे निकल के आ जाएंगे। तो लिखेंगे कैन की आवश्यकता, आवश्यकता कितने कैन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, जो क्षेत्रफल आया है पाँच सौ उसमें हम सौ का भाग दे देंगे। तो दो जीरो से दो जीरो कटेगा तो उत्तर आया पाँच, पाँच, यानी कि हमें पाँच कैन चाहिए। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, पाँच कैन की आवश्यकता होगी कमरे को कलर करने के लिए।
अब देखो जो प्रश्न छः है उसमें हमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल इनके सूत्र पता होने चाहिए। अब पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल होते क्या हैं पहले हम वो समझ लेते हैं। तो देखो पार्श्व पृष्ठीय मतलब क्षेत्रफल का मतलब होता है चार दीवारें, है ना, यानी कि चारों वाला, चारों ओर वाला भाग। जैसे माचिस है तो माचिस के चारों ओर वाले भाग कौन से, एक तो ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, यानी चार दीवार जो है इन चारों भागों को हम कहेंगे पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग अगर हम छोड़ देते हैं और बाकी दीवारों का हम क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं तो उसी को हम पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कहते हैं। तो एक में तो हमारे पास बेलन है और एक में हमारे पास घन है। तो घन का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमने पढ़ा वो कितना है, छः एल स्क्वायर है। तो यहाँ पर छः दीवारों का क्षेत्रफल हमने ज्ञात किया, लेकिन यहाँ पर दीवारें कितनी लेनी है हमें, चार दीवारें लेनी है, चारों दीवारें, है ना। तो चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल बना, भाई एक दीवार का क्षेत्रफल क्या आता है घन में, एल स्क्वायर आता है। और कितनी दीवारें ले रहे हैं हम, चार दीवारें ले रहे हैं, ऊपर और नीचे वाली छोड़ देनी है अपने को। इसी प्रकार बेलन में हमें क्या करना है, तो बेलन में हमें ये ऊपर वाला हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा ये नहीं लेना है, केवल ये वाला भाग हमें लेना है। तो इसी भाग को हम कहते हैं पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। इसका मतलब है कि नीचे हमें क्या चाहिए, नीचे हमें वृत्त का परिधि चाहिए और उसको हमें केवल एच से गुणा कराना है। तो ये जो हिस्सा है, है ना, ये वाला हिस्सा वो हमें मिल जाएगा। तो बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्र बनेगा टू पाई आर और एच से गुणा, यानी वृत्त की परिधि इंटू ऊंचाई। जैसे ही ऊंचाई से गुणा करेंगे तो हमें बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल मिल जाएगा, है ना, यानी कि ये वाला हिस्सा हमें मिल जाएगा, ऊपर और नीचे के हिस्से हमें नहीं चाहिए। तो अब हम प्रश्न पढ़ते हैं और प्रश्न को समझते हैं। प्रश्न क्या कह रहा है, वर्णन कीजिए कि दाईं तरफ दी गई आकृतियां किस प्रकार एक समान हैं और किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न हैं, किस डब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है। तो हम सीधा सीधा देख सकते हैं कि ये एक बेलन है और ये एक घन है, है ना, तो दोनों ही आकृतियां एक दूसरे से भिन्न है। फिर उसके बाद में अगर मैं इसकी नीचे वाले आधार की बात करूं तो ये सात सेंटीमीटर है और इसका भी नीचे वाला जो आधार वाला भाग है वो भी कितना है, सात सात सेंटीमीटर है। यानी इनके आधार हमें यहाँ पर समान दे रखे हैं, लेकिन आकृतियाँ दोनों अलग-अलग है, ऐसा आपको लिखना पड़ेगा। अब हम सीधा पॉइंट पे आते हैं कि इनके हमें क्या ज्ञात करने हैं, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने हैं। तो पहले मैं बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल देता हूँ। बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, और सूत्र अभी मैंने बताया टू पाई आर और एच, इन सब के बीच में गुणे के निशान है, ये ध्यान रखना। अगर कोई निशान नहीं है तो गुणा है। दो की जगह दो, हम जानते हैं पाई हमारा क्या होता है, बाईस बटे सात होता है, इंटू आर हमें निकालना है। तो देखो यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक सात सेंटीमीटर दिया है और हम जानते हैं कि वृत्त के अंदर ये पूरा कितना दिया हमें सात सेंटीमीटर, और ये क्या होता है, व्यास होता है, और हमें त्रिज्या चाहिए, और त्रिज्या क्या होती है, केंद्र से परिधि के बिंदु को मिलाने वाली जो ये दूरी है इसको हम त्रिज्या कहते हैं। यानी त्रिज्या, अगर हमें व्यास दिया है और त्रिज्या ज्ञात करनी है तो त्रिज्या का सूत्र होता है व्यास बट्टा दो। व्यास कितना है सात, तो सात में जब हम दो का भाग देंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, त्रिज्या। यानी त्रिज्या हमारी कितनी हो गई, सात बट्टा दो हो गई। समझ में आया। इंटू एच, ऊंचाई कितनी दे रखी है सात सेंटीमीटर, तो यहाँ कितना आएगा सात। अब देखो सात ये ऊपर गुणे में है और ये नीचे भाग में है, तो सात से सात कट गया। फिर ये ऊपर है और ये नीचे है, तो दो का दो में भाग यानी दो से दो भी कट गया। अब बचा क्या, ऊपर बचा हमारे पास बाईस इंटू सात, तो बाईस का सात से गुणा करेंगे तो बाईस सात एक सौ चौपन, और ये क्षेत्रफल है तो आएगा वर्ग सेंटीमीटर। तो बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल आया एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर। इसी प्रकार हमें घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल भी निकालना है, तो चलो ज्ञात करते हैं। घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, और सूत्र क्या बनेगा, इसकी चार दीवारें लेनी है, तो चार इंटू एल स्क्वायर, तो चार की जगह चार, फिर यहाँ गुणा आएगा एल यानी भुजा कितनी है सात, और ऊपर वर्ग, वर्ग का मतलब सात इंटू सात है ना, तो ये हो गया चार इंटू सात, सात का वर्ग मतलब सात इंटू सात। पहले हम सात और सात को गुणा करा देते हैं, सातों सात ही उनपचास, अब उनपचास का चार से गुणा करा देते हैं तो ये देखो कितना आएगा, नौ चौक छत्तीस हासिल के तीन, चार चौक सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, एक सौ छिन्नू वर्ग सेंटीमीटर। तो अब बताना है किसका क्षेत्रफल अधिक है, तो हम कहेंगे घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है। तो आप एक लाइन नीचे लिख देना कि दोनों आकृतियों में घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है। प्रश्न सात है, सात मीटर त्रिज्या और तीन मीटर ऊंचाई वाला एक बंद बेलनाकार बंद बेलनाकार टैंक किसी धातु की एक चादर से बना हुआ है। उसे बनाने के लिए वांछित धातु की चादर की मात्रा ज्ञात कीजिए। यानी कि आपको एक बंद टंकी बनानी है बेलनाकार, ठीक है, और उस बेलनाकार टंकी को बनाने के लिए आपको त्रिज्या दी हुई है आर, है ना, त्रिज्या सात मीटर, तो आर आपको दिया हुआ है सात मीटर और तीन मीटर ऊंचाई, यानी एच आपको दिया है तीन मीटर, ठीक है। और ये बेलनाकार टैंक कैसा है, बंद, यानी ऊपर और नीचे से ये बंद है। तो हमें क्या करना है, ये एक लोहे की धातु से इसको बनाना है। तो बनाना है इसका मतलब इसका ये बीच वाला भाग और ऊपर नीचे ये दोनों भाग हमें इसमें डालने पड़ेंगे, यानी कुल मिला के हमें इस टंकी का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ लिखेंगे टंकी का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और सूत्र क्या होता है बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का, two pi R into R plus H, है ना। टू पाई आर एच जो हमने पहले किया था उसमें ऊपर वाला और नीचे वाला हिस्सा नहीं था, इसलिए हम उसको पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल रहे थे। हमें पार्श्व नहीं चाहिए, हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, तो हमें ये सूत्र लगाना है, ठीक है। चलो अब हम मान रखते हैं, तो ये हो गया दो, यहाँ कोई निशान नहीं है तो इंटू पाई का मान होता है बाईस बट्टा सात इंटू आर, आर हमें दे रखा है सात, फिर कोष्टक इंटू are कितना है सात प्लस एच कितना है तीन, यानी कि पहले हम इस कोष्टक को सरल कर देते हैं, इसकी जोड़ कर देते हैं। जैसे ही हम कोष्टक में जोड़ेंगे तो यहाँ इंटू आ जाएगा और कोष्टक हट जाएगा। तो ये हो गया दो इंटू बाईस बटे सात इंटू सात, फिर इनको जोड़ेंगे तो इंटू दस, सात और तीन दस। अब देखो सात नीचे है और सात ऊपर है, तो सात में सात का भाग देंगे तो सात एकम सात, सात एकम सात, दोनों कट जाएंगे। अब हमें क्या करना है, अब हमें गुणा करना है। तो यहाँ पर है दो इंटू बाईस इंटू दस, दो और बाईस का गुणा होता है चौवालीस, और दस गुणा करेंगे तो चौवालीस का एक से गुणा चौवालीस और पीछे जीरो आ जाएगा, यानी चार सौ चालीस वर्ग मीटर जो है, वर्ग मीटर जो है इसका आंसर आएगा, ठीक है। यानी कि आपको अगर ये बेलनाकार टैंक बनाना है तो चार सौ चालीस वर्ग मीटर धातु की चादर की आवश्यकता होगी। प्रश्न आठ है, एक खोखले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय मतलब पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें दे रखा है चार हजार दो सौ चौबीस वर्ग सेंटीमीटर, है ना। वक्र पृष्ठीय मतलब ये जो वाला भाग है केवल इसका क्षेत्रफल, ऊपर और नीचे वाला क्षेत्रफल हमें नहीं दिया है, है ना, हमें इसका क्षेत्रफल दिया है केवल। इसे इसकी ऊंचाई के अनुदिश काट कर, अब हम क्या कर रहे हैं, इसको यहाँ से क्या करेंगे, काटेंगे, ऊंचाई के अनुदिश काटेंगे। इसको वापस समझना, जैसे ये हमारा एक बेलन हमें दे रखा है, है ना, इसका ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा नहीं है। अब जैसे ही हम इसको काटेंगे तो देखो ये मैंने इसको क्या कर दिया, काट दिया। तो काटने पर ये क्या बन गया, आयत बन गया। बात समझ में आई? तो इसका जो क्षेत्रफल है, यानी कि जब मैंने इसको नहीं काटा था, ठीक है, तब इसका जो इस हिस्से का जो क्षेत्रफल है वो हमें दिया हुआ है। और जब इसको मैं काट भी दूंगा तो क्षेत्रफल यही रहेगा, क्षेत्रफल तो कहीं जाना है नहीं, है ना, क्योंकि इसी क्षेत्रफल से मैंने इसको बनाया था। तो वापस जब इसकी ऊंचाई के अनुदिश काटूंगा तो यही क्षेत्रफल हमें मिलेगा। यहाँ तक समझ में आ गया। अब आगे समझो, देखो क्या कह रहा है ये, इसके ऊंचाई के अनुदिश काट कर 32 सेंटीमीटर चौड़ाई की एक आयताकार चादर बनाई जाती है। यानी जैसे ही मैं इसको काटूंगा, है ना, तो ये क्या बन जाएगा, आयत बन जाएगा। और इसकी जो ये चौड़ाई है, है ना, ये वाली, ये जो चौड़ाई है ये हमें दे रखी है 32 सेंटीमीटर, ये हमें चौड़ाई दे रखी है। और हमें इस आयताकार चादर का परिमाप ज्ञात करना है। और परिमाप कैसे ज्ञात करेंगे, इसके लिए हमें पहले लंबाई ज्ञात करनी पड़ेगी, फिर परिमाप का सूत्र होता है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, है ना। तो अगर मुझे परिमाप ज्ञात करना है तो पहले मुझे क्या निकालनी पड़ेगी, लंबाई निकालनी पड़ेगी। तो क्या मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ कि आयताकार, आयताकार चादर का, चादर का जो क्षेत्रफल होगा वो बेलन के, बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर होगा, बर, बिल्कुल बराबर होगा, क्योंकि बेलन का क्षेत्रफल जो होगा फिर उसको काटेंगे तो वही तो आयत का क्षेत्रफल होगा, बराबर है ना। अब आयताकार चादर का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है, वो होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, यही सूत्र होता है आयत का क्षेत्रफल बराबर। बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल हमें दे रखा है तो इसकी जगह मैं ये लिख देता हूँ चार हजार दो सौ चौबीस। अब देखो हमें क्या दी है, अब इस बेलन की चौड़ाई हमें दी हुई है तो बी की जगह बत्तीस आ जाएगा, तो ये हो गया एल इंटू बत्तीस बराबर चार हज़ार दो सौ चौबीस। अब मुझे लंबाई ज्ञात करनी है तो यहाँ बत्तीस गुणे में है, उधर भाग में जाएगा, तो लंबाई बराबर चार हज़ार दो सौ चौबीस अपनी जगह पर, ये गुणे में है तो यहाँ बट्टे में यानी कि भाग में आएगा। अब इसमें हमें बत्तीस का भाग देना है, तो हम एक काम करते हैं, पहले इन दोनों को दो दो से काट देते हैं, है ना, फिर यहाँ सरल नंबर आ जाएगा तो भाग देना आसान हो जाएगा। समझो मैं क्या कह रहा हूँ, जैसे ऊपर है चार हज़ार दो सौ चौबीस और नीचे है बत्तीस, दोनों सम संख्या है, तो पहले इसमें मैं दो का भाग देता हूँ, तो दो दूनी चार, दो एकम दो, दो एकम दो और दो दूनी चार, दो का भाग दिया। नीचे भी दो का भाग देता हूँ, कितनी बार जाएगा, सोलह बार। फिर से ये सम संख्या है, वापस दो दो का भाग दो, दो एकम दो, ठीक है, फिर बचा एक, अगली संख्या उतारनी है तो हमें जीरो लगाना पड़ेगा, फिर दो पंजे दस, फिर ये दो छंग बारह, फिर दो का भाग देंगे यहाँ तो कितनी बार जाएगा, आठ बार। अब आठ का पहाड़ा हमें आता है, सीधा एक हज़ार छप्पन में हम आठ का भाग दे देते हैं, तो यहाँ दस छप्पन में आठ का भाग दे देते हैं, आठ एकम आठ, पीछे बचा दो उतारा पाँच, आठ तिया चौबीस, पीछे बचा एक आया दो, आठ दूनी सोलह, कितना आ गया एक सौ बत्तीस। तो यहाँ पर भाग देने पर हमें जो लंबाई मिली वो मिली 132 सेंटीमीटर, यानी कि जो चादर की लंबाई हमें मिली है वो मिली 132 सेंटीमीटर। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें इस चादर का परिमाप ज्ञात करना है। तो चलो भैया परिमाप ज्ञात करते हैं। तो परिमाप ज्ञात करने के लिए देखो लंबाई हमें दी है 132 सेंटीमीटर और चौड़ाई हमें दी है 32 सेंटीमीटर, यानी बी हमें दिया है 32 सेंटीमीटर, है ना। अब ये मैं इस साइड में कर लेता हूँ। अब चाहिए चादर का परिमाप, और परिमाप का सूत्र होता है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, है ना। तो ये दो कोष्टक लंबाई कितनी है 132 प्लस चौड़ाई कितनी है 32, जोड़ेंगे दोनों को, जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर इंटू आएगा और कोष्टक हट जाएगा। तो ये दो और दो चार, तीन और तीन छः, और ये हो गया एक। अब दो का गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ, छः दूनी बारह, हासिल एक, दो एकम दो और एक तीन। तो चादर का जो परिमाप आया वो आया 328 सेंटीमीटर। हमेशा ध्यान रखना क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में आता है, लेकिन जो परिमाप होता है वो सेंटीमीटर में आता है या फिर मीटर में आता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखो पुरानी बुक में यहाँ बत्तीस की जगह तैंतीस है, है ना, नई किताब में यहाँ बत्तीस है। तो अगर तैंतीस है तो आपको क्या करना है, यहाँ बत्तीस की जगह तैंतीस रखना है और यहाँ तैंतीस का भाग देना है, वो आप देख लेना, ठीक है। अब मेरे यहाँ पर बत्तीस दे रखा है तो मैंने इसको बत्तीस के हिसाब से सॉल्व किया है। प्रश्न नौ है, किसी सड़क को समतल करने के लिए एक सड़क रोलर को सड़क के ऊपर एक बार घूमने के लिए 750 चक्कर लगाने पड़ते हैं। यदि सड़क रोलर का व्यास चौरासी सेंटीमीटर है और लंबाई एक मीटर है तो सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी कि यहाँ पर ये रोलर है, ठीक है। अब रोलर जो है ये कैसी आकृति का है, बेलन आकृति का है, यानी कुछ इस प्रकार आकृति का है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, सड़क पर ऐसे चक्कर लगा रहा है, ऐसे यूं चक्कर लगा रहा है सड़क के ऊपर, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो जब ये चक्कर लगा रहा है इसका मतलब इसका यही तो हिस्सा काम में आ रहा है, ऊपर और नीचे वाला जो हिस्सा है ये काम में नहीं आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर हमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लगाना है, ठीक है। अब देखो अगर ये, ये मान लो ये एक चक्कर लगा रहा है तो एक चक्कर लगाने में ये इतनी रोड बनाएगा, बात समझ में रहे हो ना। तो इतनी रोड बनाएगा तो एक चक्कर में इसने कितना क्षेत्रफल ज्ञात किया वो हमें ज्ञात करना है, प्लस इसने कुल कितने चक्कर लगाए 750। तो जब एक चक्कर को हम 750 से गुणा करेंगे तो टोटल सड़क का क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो हमें दे रखा है हम वो लिख देते हैं। एक तो हमें दिया है इस रोलर का व्यास, है ना, तो हमें चाहिए रोलर की त्रिज्या। क्या चाहिए? रोलर की त्रिज्या। त्रिज्या मतलब आर। त्रिज्या कैसे मिलेगी? तो इसको हम दो से भाग देंगे तो हमें त्रिज्या मिलेगी, यानी चौरासी बट्टा दो करेंगे तो त्रिज्या मिलेगी। भाग देते हैं तो देखो दो चौके आठ और दो दूनी चार, और ये क्या है? सेंटीमीटर है, है ना, बयालीस सेंटीमीटर। और लंबाई हमें दे रखी है, लंबाई का मतलब यहाँ एच से है, ऊंचाई से है, है ना, रोलर की ऊंचाई से है, रोलर की ऊंचाई, है ना। यहाँ लंबाई मतलब एच है क्योंकि ये क्या होती है? ऊंचाई होती है। एक मीटर है। अब देखो ये सेंटीमीटर में है और ये मीटर में है, तो एक काम करते हैं दोनों को सेंटीमीटर में बदल देते हैं। अब जानते हैं कि अब यहाँ सड़क का हमें ज्ञात करना है, है ना, तो सड़क हमेशा उत्तर मीटर में निकालना है। तो एक काम करते हैं, इस बयालीस को भी हम मीटर में बदल देते हैं, और इसको मीटर में बदलने के लिए हमें क्या करना है, सौ का भाग देना है। और भाग देंगे तब क्या होगा, देखो बयालीस है, इसमें सौ का भाग देना है, तो नीचे कितने जीरो है, दो जीरो, तो ऊपर से दो अंक छोड़कर हम क्या लगाएंगे, यहाँ पॉइंट लगाएंगे, तो ये मीटर में बदल जाएगा, यानी ये मीटर में आएगा जीरो पॉइंट चार दो मीटर। तो अब हमें त्रिज्या मिल गई, ऊंचाई भी मीटर में मिल गई। अब हमें चाहिए कि भाई ये रोलर एक चक्कर लगाएगा तो सड़क का कितना क्षेत्रफल हमें मिलेगा, है ना, वो हम लिखेंगे। यानी कि रोलर का, रोलर का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच, तो दो की जगह दो गुणा, यहाँ गुणा आएगा, पाई का मान होता है बाईस बट्टे सात, फिर गुणा त्रिज्या हमने कितनी निकाली जीरो पॉइंट चार दो मीटर इंटू ऊंचाई कितनी है एक मीटर। अब यहाँ सात है और यहाँ पर पॉइंट चार दो है, तो पहले यहाँ हम दोनों में सात का भाग देंगे, तो ये हो गया सात एकम सात, और यहाँ सात का भाग देंगे तो सांचंग कितना होता है बयालीस, है ना, तो ये कटेगा छः बार, लेकिन यहाँ पॉइंट है तो यहाँ भी क्या आएगा, पॉइंट आएगा, यहाँ पहले जीरो आएगा, ठीक है, फिर यहाँ पॉइंट आएगा, यानी जीरो पॉइंट जीरो छः बार भाग जाएगा। कैसे किया देख लो, यहाँ पॉइंट है, है ना, इसमें हमें छः का भाग देना है, तो फिलहाल तो पॉइंट भूल जाओ, सात का भाग देना है, सॉरी। तो भाग कितनी बार गया, छः बार गया, लेकिन देखो यहाँ पर पॉइंट के बाद दो अंक है, तो हमें दो अंक छोड़कर पॉइंट लगाना पड़ेगा, यानी कि यहाँ आगे जीरो आएगा फिर पॉइंट आएगा, तो यहाँ पॉइंट जीरो छः कर देना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें दो बाईस और एक का तो कोई मतलब है नहीं, और जीरो पॉइंट जीरो छः का क्या करना है, गुणा करना है। तो दो और बाईस का गुणा तो हो गया चौवालीस। अब जीरो पॉइंट जीरो छः का हम गुणा करते हैं, तो चलो कर देते हैं छः का गुणा। फिर जो भी उत्तर आएगा उसमें दो अंक छोड़कर हमें पॉइंट लगाना है ना। तो छः चौक होता है चौबीस, हासिल लगा दो, छः चौक होता है चौबीस, चौबीस और दो हो जाएगा छब्बीस। अब देखो यहाँ दो अंक के बाद पॉइंट है तो पीछे से दो अंक छोड़कर हम यहाँ पॉइंट लगाएंगे, तो इसका उत्तर आया दो पॉइंट छः चार वर्ग मीटर। अब ये तो किसका आया, इस रोलर का, ये जो एक चक्कर लगाता है उसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल आया है। और हमें यहाँ पर कितने चक्कर लगाने हैं, सात सौ पचास। तो कुल कितना क्षेत्रफल आएगा, तो हमें इसको सात सौ पचास से गुणा करना है। तो यहाँ पर नीचे लिख देते हैं सड़क का, सड़क का क्षेत्रफल। और सड़क का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, तो इसने कितने चक्कर लगाए, सात सौ पचास, और एक रोलर का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, दो पॉइंट छः चार, इन दोनों का गुणा करेंगे तो गुणा करने पर हमें मिलेगा एक हज़ार नौ सौ अस्सी वर्ग मीटर। आप गुणा करना, ये उत्तर आएगा। ठीक है, प्रश्न दस है, एक कंपनी अपने दूध पाउडर को ऐसे बेलनाकार बर्तन में पैक करती है जिसका व्यास चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई बीस सेंटीमीटर है। कंपनी बर्तन के पृष्ठ के चारों ओर एक लेबल लगाती है, जैसा कि आकृति में दर्शाया है। यदि यह लेबल बर्तन के तल और शीर्ष दोनों से दो मीटर दो सेंटीमीटर की दूरी पर चिपकाया जाता है तो लेबल का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमारे पास एक दूध पाउडर का एक बेलनाकार बर्तन है। जैसे मान लो ये एक बेलनाकार बर्तन है, ठीक है, इसमें पाउडर भरा हुआ है। अब इसकी जो ये ऊंचाई है वो हमें बीस सेंटीमीटर दी है और यहाँ पर इसका जो व्यास दिया है, यहाँ त्रिज्या नहीं है, व्यास है, व्यास चौदह सेंटीमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पर इस बर्तन पर ऊपर एक स्टिकर लगा हुआ है, एक लेबल लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर बीचों बीच में एक लेबल लगा हुआ है। तो ये जो लेबल है वो यहाँ से और यहाँ से दो दो सेंटीमीटर छोड़कर फिर लेबल लगा हुआ है और इसका व्यास तो सेम ही है, व्यास अलग नहीं है, ठीक है। तो ये जो लेबल है इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। अब आप बताओ जो स्टिकर होगा वो कहाँ चिपका होगा, केवल इस हिस्से में ही चिपका होगा, है ना, यानी कि इसका हमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, लेकिन इसकी ऊंचाई हमें नहीं दी है। तो यहाँ पर देखो पूरी ऊंचाई तो हमें दी हुई है बीस, दो यहाँ से निकल गया, दो यहाँ से निकल गया, तो कितनी ऊंचाई आ गई इसकी, इसकी ऊंचाई आ गई सोलह सेंटीमीटर, है ना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लेबल की जो ऊंचाई है, लेबल की जो ऊंचाई है वो कितनी है, तो यहाँ पर कुल ऊंचाई इसकी 20 है, ऊपर से 2 निकाल दिया इसने, नीचे से भी 2 निकाल दिया, तो 2 और 2 4 हो गया, 20 में से 4 गया तो कितना आ गया 16 सेंटीमीटर, यानी ऊंचाई तो आ गई 16 सेंटीमीटर। अब लेबल जो है उसकी त्रिज्या चाहिए, उसकी हमें क्या चाहिए, त्रिज्या चाहिए, और यहाँ हमें क्या दिया है, व्यास दिया है। तो व्यास में जब हम 2 का भाग देंगे तो हमें त्रिज्या मिलेगी, तो 14 में 2 का भाग देंगे तो यहाँ आ जाएगा 7 सेंटीमीटर, यानी आर हमारे पास 7 सेंटीमीटर है और एच हमारे पास 16 सेंटीमीटर है। और हमें यहाँ पर क्योंकि इसके चारों तरफ ये लग रहा है, ऊपर और नीचे नहीं लग रहा है, इसका मतलब हमें चाहिए लेबल का, लेबल का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, और इसका सूत्र क्या है, टू पाई आर एच। तो 2 की जगह 2, पाई की जगह बाईस बटे सात, इंटू आर हमारा कितना है 7, तो ये 7 हो गया, इंटू एच कितना है 16, तो 7 से 7 तो कट गया। अब 2 और 22 का गुणा कितना होता है 44, और इसका हमें किससे गुणा करना है, 16 से गुणा करना है। तो 16 का 4 से गुणा, 16 चौके चौंसठ, हासिल लगे 6, 16 चौके चौंसठ, चौंसठ और 6 कितना हो गया 70, यानी 704 वर्ग सेंटीमीटर जो है इस लेबल का क्षेत्रफल आएगा। ठीक है, तो ये हमारा प्रश्न 10 कंप्लीट हुआ। और अगर मेरे वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। Thank you.